Welcome leader, मैं आपका हमारे YouTube channel Kirtan Patel पे हार्दिक स्वागत करता हूँ और बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हुए हैं तो कृपया करके इस चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। My dear friends, हम इस वीडियो के माध्यम से कैसे हम ATOMY COMPANY के अंदर जो हमारा BANK ACCOUNT DETAIL है उसको UPDATE करते हैं उसके बारे में जानेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हमको यहाँ पे गूगल सर्च करना है, जो हमारी इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot Atomy dot com slash in, उसके ऊपर हम जाएंगे और यहाँ पे इस तरीके से आपका login welcome to Atomy mall लिख के आएंगे, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे उसके बाद तुरंत आपके सामने इस तरीके से ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पे जिन डिस्ट्रीब्यूटर का आप बैंक डिटेल UPDATE करना चाहते हैं उसका आपको यहाँ पे उसका एडीएन और पासवर्ड डालना है। या आईडी और पासवर्ड डालने के बाद आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे, आप जिन डिस्ट्रीब्यूटर का बैंक डिटेल UPDATE करना चाहते हैं उसका यहाँ पे नाम लिख के आ जाएगा। उसके बाद हमको यहाँ पे एडिट my account का ऑप्शन दिख रहा है, उसके ऊपर हमको क्लिक करना है। जैसे ही आप एडिट my account पे क्लिक, क्लिक करेंगे, आप जिन डिस्ट्रीब्यूटर का बैंक डिटेल UPDATE कर रहे हैं उसका पूरा एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे ओपन हो जाएगा। उसके बाद आप राइट साइड पे देखेंगे तो यहाँ पे बैंक लिखा हुआ है और बैंक के बिल्कुल सामने चेंज लिखा हुआ है, तो हम यहाँ पे चेंज पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप चेंज पे क्लिक करेंगे आपका इस तरीके से एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। अब हम यहाँ पे आप जिन डिस्ट्रीब्यूटर का BANK ACCOUNT DETAIL UPDATE करना चाहते हैं उसका यहाँ पे पूरा डिटेल आपको फिल करना है। लीडर्स आपको याद रखना है, जिन लीडर्स का यहाँ पे रजिस्ट्रेशन हुआ है उसके ही नाम की यहाँ पे आपको बैंक डिटेल UPDATE करनी है। आप यहाँ पे आपके फ्रेंड की या तो किसी और पर्सन की बैंक डिटेल UPDATE नहीं कर सकते हैं। जी हाँ लीडर्स, अब हम यहाँ पे BANK ACCOUNT HOLDER का जो नाम है उसको हम यहाँ पे टाइप करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे सेकंड BANK ACCOUNT NUMBER आपको यहाँ पे डालना है। एक बार BANK ACCOUNT NUMBER डालने के बाद आपको दोबारा उसको कंफर्म BANK ACCOUNT NUMBER फिर से डालना है। अब जैसे ही दोबारा कंफर्म BANK ACCOUNT NUMBER डाल देते उसके बाद आपको यहाँ पे आईएफएससी कोड डालना है।
जैसे आप यहाँ पे I S F C code डालेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट करना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे आपका जो बैंक नेम, आपका जो ब्रांच ऑफिस है उसका पूरा ऑटोमेटिक आपका यहाँ पे फिल हो जाएगा। उसके बाद लीडर्स आपको याद रखना है, आप जब भी बैंक डिटेल UPDATE कर रहे हैं तो आपके पास यहाँ पे list of bank proof documents के लिए आपके पास बैंक पासबुक या तो कैंसल चेक होना ज़रूरी है। आप ये दोनों में से किसी एक को यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। या तो आपके पास बैंक की पासबुक की फ़ोटो होनी ज़रूरी है या तो फिर आपका कैंसल चेक होना ज़रूरी है। यहाँ पे मैं बैंक पासबुक ऑप्शन सिलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद हमको अटैच बैंक प्रूफ डॉक्यूमेंट्स के लिए जो मैंने बैंक पासबुक सिलेक्ट किया है उसका हमको यहाँ पे जो फ़ोटो अटैच करना है। और जैसे आप ये सारी डिटेल फिल कर देते हैं उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे जो कंफर्म लिखा है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और जैसे ही आप कंफर्म पे क्लिक करेंगे आपका यहाँ पे your account has been updated successfully आपका मैसेज आ गया है। तो आपका यहाँ पे जो बैंक डिटेल है वो सक्सेसफुली UPDATE हो चुका है। लीडर्स, इस तरीके से आप इजी वे में आपका जो BANK ACCOUNT DETAIL है वो आप UPDATE कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं State Bank of India, Vande Mataram Kota Ahmedabad, आपकी जो बैंक डिटेल है वो UPDATE हो चुकी है। डियर लीडर्स, हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो कृपया करके वीडियो को लाइक करना और उसको शेयर करना ना भूलें। Thank you very much.